रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए Bell icon को भी प्रेस करें।
Hi guys, welcome back my channel Vineeta Maurya Apni Rasoi। आज मैं आपके साथ वाटरमेलन के कूल और रिफ्रेशिंग जूस की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। गर्मियों का सीज़न आ गया है, मार्केट में बहुत सारे तरबूज भी आने लगे हैं, तो आप इस तरह से घर पर अपने तरबूज का जूस बनाकर पीजिए, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होता है। बच्चों को ये जूस बहुत ही पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम शुरू करते हैं जूस को बनाना। वाटरमेलन का जूस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है हाफ के जी तरबूज। तरबूज को इस तरह से देखिए मैंने क्यूब में कट कर लिया है चाकू से। तरबूज हमारा एकदम लाल होना चाहिए जूस बनाने के लिए। अब इसे हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे जूस बनाने के लिए। इस तरह से देखिए मिक्सी जार लेंगे और इसमें हम सारे तरबूज को डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी। पानी मैंने यहाँ पर ठंडा लिया है जूस बनाने के लिए। तरबूज को काटने के बाद एक बार हम टेस्ट कर लेंगे कि तरबूज हमारा मीठा या नहीं। अगर हमारा तरबूज मीठा होगा तब इसमें हम शुगर नहीं ऐड करेंगे। अगर तरबूज हमारा मीठा नहीं है तब इसमें हम शुगर ऐड करेंगे जूस को मीठा करने के लिए। तरबूज हमारा यहाँ पर मीठा है इसलिए मैं इसमें शुगर नहीं ऐड करूँगी। अब हम इसका जूस तैयार कर लेते हैं। इस तरह से देखिए हम ढक्कन को लगाएंगे और हम इसका जूस तैयार कर लेते हैं। देखिए मैंने इसका जूस तैयार कर लिया है। अब हम इसे छन्नी की सहायता से छान लेते हैं जूस को। इस तरह से देखिए हम एक बाउल लेंगे और बाउल के ऊपर हम छन्नी रखेंगे। अब हम इससे जूस को छान लेंगे अच्छे से, ताकि जो इसमें बीज और पल्प है वो छन जाए और हमारा जूस अच्छे से तैयार हो जाए। इस तरह से देखिए हम छन्नी में छान लेंगे। आप इस तरह से जूस को घर में बनाइए और पीजिए, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी जूस बनता है। देखिए जूस को मैंने अच्छे से छान लिया है। अब हम जूस को इस कांच के ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये मैंने दो ग्लास लिए हैं, मैं दोनों ग्लास में जूस को ट्रांसफ़र कर लूँगी। सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी ब्लैक सॉल्ट यानी काला नमक, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो वाइट सॉल्ट भी डाल सकते हैं। अब हम ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर, इससे भी इसका फ्लेवर बढ़ जाता है जूस का। अब इसमें हम जूस को ऐड कर देंगे ग्लास में। इस तरह से देखिए हम ग्लास में जूस को डाल देंगे। बहुत बढ़िया जूस बना है। आप इस तरह से जूस को घर में बनाइए और पीजिए। दूसरे ग्लास में भी मैं डाल दे रही हूँ जूस को।
अब मैं इसको थोड़ा सा गार्निश कर दूंगी तरबूज की स्लाइस से। इस तरह से देखिए, इससे ये और भी खूबसूरत और अट्रैक्टिव दिखेगा। आप इस तरह से वाटरमेलन का जूस घर में बनाइए और पीजिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी जूस बनता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ अपने एक नए वीडियो के साथ। Thank you.